दर्शकों नमस्कार, MNS news live में आप सभी का स्वागत है। प्रभास का जलवा कायम, 3 दिन में कमाए 294 करोड़। फिल्म अभिनेता प्रभास की बहुप्रतीक्षित फिल्म साहो शुक्रवार को रिलीज हुई। इस फिल्म ने अपने रिलीज के 3 दिन में 294 करोड़ रुपए पूरे विश्व भर में कमाए हैं। इस फिल्म की समीक्षकों ने नकारात्मक समीक्षा की थी और इसे खराब फिल्म बताया था। इसके बावजूद प्रभास की फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक के बाद एक कई कीर्तिमान स्थापित कर रही है और कई रिकॉर्ड ध्वस्त कर रही है। वरुण धवन ने देखी छिछोरे, फर्स्ट रिव्यू में बताया शानदार है फिल्म। सुशांत सिंह राजपूत, श्रद्धा कपूर की फिल्म छिछोरे इस शुक्रवार को रिलीज हो रही है। रविवार फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग सेलेब्स के लिए रखी गई थी। स्क्रीनिंग के बाद फिल्म का फर्स्ट रिव्यू सेलेब्स ने कर दिया है। वरुण धवन, रिया चक्रवर्ती, मुकेश धाबड़ा ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करके फिल्म के बारे में बताया है। 16 साल में कम नहीं हुआ सलमान खान का गुस्सा, अब भी इंतजार में है विवेक ओबेरॉय। विवेक ओबेरॉय इंडस्ट्री के एक ऐसे स्टार हैं जिनकी फिल्म जल्दी से याद आए ना आए, लेकिन सलमान के साथ जुड़ा उनका पंगा पहले याद आ जाता है। कुछ समय पहले अपनी फिल्म पीएम नरेंद्र मोदी में विवेक ओबेरॉय ने एक बार फिर सलमान के मुद्दे को छेड़ दिया था। विवेक के इस बयान से ऐसा लगने लगा कि उन्हें आज भी सलमान से सुलह का इंतजार है। अनिल कपूर ने शेयर की पुरानी तस्वीर, कहा इस फिल्म ने बदल दी थी जिंदगी। बी टाउन में अनिल कपूर बेहतरीन अॅक्टर में से एक है। अपनी एक्टिंग के दम पर उन्होंने बाॅलीवूड इंडस्ट्री पर राज किया है। सिनेमा की दुनिया में अनिल कपूर ने कई उल्लेखनीय फिल्में की है। इसके अलावा उनके द्वारा निभाए गए कुछ किरदारों को भूलना मुश्किल है। आज के समय में देखा जाए तो अनिल कपूर इंडस्ट्री में सफल अॅक्टर में से एक है। MNS news live की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi app download कीजिए और इस channel को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।